मर्द प्रदेश के हर्दा जिली की ग्राम सुल्तान पुर्म एक अजीवों गरीब मामला देखने को मिला जाए एक बक्री ने अजीव तरह से दिखाई देने वाले मेमने को जनम दिया है जिसकी आखे तो दो है लेकिन उसकी पलक एक ही है जिसे देखने के लिए भीड लग र में घ्राहिं है कि ग्रामु सिल्तान पुर्म निवसी मराठा ने बताया कि उनके परिवार में सालों से बुक्री पाली जारी में दाशके बिदा पसू चक्रुच कि पारियों कर फार के ने यह यह जनम जाद बिमारी है ऐसे बच्चे ज्यादा दिनों तक जीवित नहीं रहते हैं, छोटी मोटी बीमारी का उपचार संभव है, लेकिन ऐसी बीमारी का इलाज संभव नहीं है, इसका ज्यादा लंबे समय तक जीवित रहना मुस्किल है ग्राम सल्तानपूर में एक बक्री ने बच्चे को जन्म दिया था, जिसको कंजनाइटल मतलब जन्म जाद डिफेक्ट्स थे, इस तरह के बच्चे जो रहते हैं, जादे अधिक समय तक जिन्दे नहीं रह पाते हैं, और इस तरह के बीमारी का उपचार भी, छोटी मोटी बी जनके गोवर का रस्ता नहीं रहता है, उनका भी आप्रेशन संभव हो जाता है अपने अस्पताल में, लेकिन इस तरह जो आखों के डिफेक्ट्स रहते हैं, इस तरह के बच्चे तो विसे भी जीवीद नहीं रह पाते हैं, और इलाज भी अपने हाँ संभव हो पाते हैं, पाते हैं, पॉप नहीं हैं, चbayla इस तरह के यहीं हुआ हैं, यहीं हो हो लिवर हम हैं, खो भी उती हैं, गॉआ हैं, हो जनका भी भी आफर क्ड़ी में當然 हो, लेकिन नहीं हैं, क्संत्राइब और यहीं हैं, अजर findmen के उत्सफ भीनित अर्व dites़ हैं, उत्थर नहीं हो जीब